नमस्कार, स्वागत है आपका Sansad TV की खास पेशकश में। हमारे साथ हैं बेहद खास मेहमान Himachal Pradesh Assembly के अध्यक्ष कुलदीप सिंह पठानिया जी। सर, स्वागत है आपका Sansad TV में।
नमस्कार, धन्यवाद।
सर, हम यहाँ सिक्किम में हैं और चर्चा चल रही है कि किस तरह से जो हमारी देश के विधानमंडल हैं, विधानसभाएं हैं, उनको और एक्सेसिबल बनाया जाए पब्लिक के लिए। ऐसे में एज हिमाचल प्रदेश स्पीकर आपकी क्या प्रायोरिटीज हैं?
हिमाचल प्रदेश की विधानसभा वर्ष 2014 से हमने पेपरलेस विधानसभा कर दी है, ई विधानसभा बना दी है और देश की आ, सभी विधानसभाओं में ये अग्रणी है ई विधानसभा के रूप में। और अब विधानसभा की जो कार्रवाई है, जो हमारे मान्य सदस्य, जो विधानसभा के सदस्य हैं, वो सारे ई विधानसभा के साथ जुड़े हैं। विधानसभा की जो कमेटियां हैं उसमें तमाम जो कार्रवाई है वो ऑनलाइन होती है। ऑनलाइन ही जो है हम सरकार से इंफॉर्मेशन मांगते हैं, उसके ऊपर जवाब जाता है, फिर उसके ऊपर एग्जामिनेशन होता है। अंदर विधानसभा की कार्रवाई सारी जो है ऑनलाइन होती है। आ, स्पीकर और मेंबर्स अंदर जो आ, सदन के अंदर जो दिन भर की कार्रवाई है वो सारी ऑनलाइन होती है। सारे रूल नियम जो विधानसभा के हैं सभी सामान्य सदस्यों को उनके जो टेबल के ऊपर हमने लैपटॉप्स जो है विधानसभा के अंदर लगे हैं उसके ऊपर सारे रूल नियम आ, कानून की जानकारी और विधानसभा की जो उस दिन की जो कार्रवाई है उसको वहाँ पर रखा जाता है। और आ, आ, हमने ये प्रयास किए हैं, कोशिश किए हैं कि पेपरलेस विधानसभा के रूप में हिमाचल प्रदेश की विधानसभा जानी जाए। और अभी आने वाले समय में आ, वैसे तो जो विधानसभा की कार्रवाई है उसको हम यूट्यूब चैनल के माध्यम से डालते हैं, जो कार्रवाई अंदर हो जाती है, जब प्रश्नों के उत्तर आ जाते हैं और उत्तर आने के बाद जो जो कार्रवाई सारा दिन में भर में विधानसभा के अंदर संपूर्ण होती है, उस सारी कार्रवाई को हम जो है विधानसभा के ऑन वेबसाइट पर डालते हैं, जिसको सारे लोग देख सकते हैं।
बिल्कुल सर, इसके अलावा लगातार चर्चा होती आई है सर कि किस तरह से डिस्ट्रप्शंस जो हैं उनमें कमी आए, गतिरोध में कमी आए, ताकि जो विधानमंडल है, विधानसभाएं हैं, वहां पर सार्थक चर्चा हो सके।
नहीं, वो आपने सही फरमाया। अब विधानसभा माध्यम है जनता की जो आकांक्षाएं हैं, ज़रूरतें हैं और जो प्रदेश से मुतल्लिक जो समस्याएं हैं उसका विधानसभा के माध्यम से, चर्चा के माध्यम से समाधान निकले। आ, लेकिन अक्सर देखने में ये आता है कि जिन विधानसभाओं में या लोकसभा में देश हित के या प्रदेश हित के मुद्दों के ऊपर चर्चा होनी चाहिए, वहाँ राजनीति जो है उसके ऊपर हावी हो जाती है, जिसके फलस्वरूप फिर ये सारी घटनाएं होती हैं जिसमें जो है गतिरोध पैदा होता है, जो है उस गतिरोध में जो है संसद का समय भी या विधानसभा का समय भी बर्बाद होता है और जो सार्थक चर्चा होनी चाहिए उससे जो है ध्यान हटता है। तो ये बातें ना हों, इसके लिए मैं ये समझता हूँ कि सभी विधानसभाएं जब हम जो है ऑनलाइन जब हम उसकी या ई विधानसभा की जब कार्रवाई हम शुरू करेंगे या आम आदमी तक, हर व्यक्ति तक जो है उसको लाइव हम दिखाएंगे, तो मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं जो है जो जो लोग जनप्रति जनप्रतिनिधि के रूप में चुन के आते हैं और जनता के सहयोग आशीर्वाद से चुन के आते हैं, उनके उस व्यवहार के ऊपर अंकुश लग सकता है कि हमने इनको चुनकर जो भेजा है वो अपने चुनाव क्षेत्र से मुतल्लिक या प्रदेश से मुतल्लिक या देश से मुतल्लिक जो विषय हैं उसके समाधान के लिए भेजा भेजा ना कि व्यक्तिगत तौर के ऊपर लड़ाई झगड़े के लिए उनको भेजा है। तो मैं ये समझता हूँ कि अभी जैसे अंदर भी चर्चा में ये विषय आया है कि क्यों ना जैसे संसद का जो हमारा टीवी है, राज्यसभा की कार्रवाई, लोकसभा की कार्रवाई, हमारा जो ये आ, आपका जो टीवी है संसद का, लोकसभा, उसके माध्यम से जो है हर आदमी तक पहुंचती है, उसी प्रकार से विधानसभाओं को भी जो है इस टीवी के माध्यम से जोड़ा जाए या हमारे जो अन्य चैनल्स हैं उनके साथ वार्तालाप करके, बातचीत करके और जो है ये विधानसभा की जो कार्रवाई है या लोकसभा की कार्रवाई है उसको जनमानस तक, आम व्यक्ति तक पहुंचाने के लिए जो है इन सारे चैनल्स का सहयोग भी लिया जाए। इस, इसके ऊपर सार्थक चर्चा, ताकि हर देश के हर व्यक्ति को, प्रदेश के हर व्यक्ति को, उनके चुने हुए जो प्रतिनिधि हैं वो किस प्रकार का आचरण, किस प्रकार का व्यवहार और किस प्रकार के मुद्दों के ऊपर जो है विधानसभा में या लोकसभा में चर्चा कर रहे हैं उसकी जानकारी उनको मिल सके और ये जो हमारा जो लोकतांत्रिक प्रजातांत्रिक प्रणाली है इसके बारे में जो है ज्ञान मिल सके उनको। और मैं समझता हूँ जब ये सारी जानकारी सब जनता के सभी सामान्य जो हमारे साथ लोग हैं उनके पास पहुंचेगी तो सिस्टम कहीं ना कहीं और सशक्त और मजबूत होगा।
लेकिन सर, आपने कहा कि जनता के मुद्दे उठाने के लिए एक बहुत बड़ा मंच है। साल में जितनी देर हाउस चलता है या जितने दिन चलता है उसमें लगातार कमी आ रही है, तो ऐसे में एज अ स्पीकर आपको क्या लगता है कि क्या आगे होना चाहिए?
हाँ, निश्चित तौर पर सदन की कार्रवाई जो है कम से कम जो है कम से कम चालीस पैंतालीस दिन तो चलनी चाहिए।
बिल्कुल।
जैसे हमारा जो विधानसभा है उसमें मैंडेटरी जो है थर्टी फाइव सिटिंग्स हमको साल में करनी पड़ती है और अब ये मैंडेट तो विधानसभा ने ही बनाया कि हमको 35 सीटिंग्स जो है करनी है, लेकिन विधानसभा के पास अधिकार हैं कि अगर कोई ऐसी परिस्थितियां पैदा हो जाएं जिससे वो 35 दिन की कार्रवाई जो करने में सक्षम नहीं है तो वो रेजोल्यूशन ला के जो उन दिनों को कम किया जा सकता है। अब लेकिन ये ये विषय जो है ये इसके ऊपर सोच विचार करने की आवश्यकता है कि विधानसभा और लोकसभा में जो कार्रवाई है उसके वो, वो व्यापक तौर पर हो, मुद्दों को जो है बहुत खुले रूप से जो है चर्चा में लाए जाएं और जो देश हित के मुद्दे हैं, प्रदेश हित के मुद्दे हैं, जिसके ऊपर चाहे वो सत्ता पक्ष है चाहे विपक्ष है, आम राय है, उन मुद्दों के ऊपर सार्थक चर्चा कर, करके एक कॉन्सेंसस जो है उनके ऊपर डेवलप किया जाए और उसी से ही प्रदेश और देश आगे बढ़ेगा।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल ठीक बात है। आपने जैसा कहा कि एक कंसेंट होना चाहिए आ, सभी दलों के बीच में आम सहमति होना चाहिए।
हम्म, आम सहमति।
सर, आपने हमसे ये जानकारी साझा की, अपने विचार हमसे साझा किए, बहुत बहुत धन्यवाद Sansad TV से बात करने।
Thank you, धन्यवाद।
कैमरा पर्सन रतुल संघमित्रा और कैमरा असिस्टेंट धनंजय के साथ कृति मिश्रा, Sansad TV.